प्रस्णावली 5.2 के सारे question हमने complete करा दिये हैं आज हम देखने जारे हैं प्रस्णावली 5.3 प्रस्णावली 5.3 के पहला question क्या है नियम लिखी सामानता श्रों का योगं गहांद कीजये मतलब सामानता श्रों य्याद करना है पहले हम योग गहांद करने का formula आपको बता देते है क्या होता है यह ज्यात करने का फार्मूला S N मराबर होता है N upon 2 2 A plus N minus 1 into B S N इसमे S N क्या है पदो इसमे N क्या है पदो की संच्छा आये क्या है आपका प्रथम पद है आर इसमें पदो की संच्छा यह D सार सार अंतार है और क्या न में S N S N क्या हो जाएगा N पदो S N को हम S N या लाश्ट आया अंतिम पदो इसको हम अंतिम पदे हो जाएगा आपका यह फर्मूला आपको योग ज्याद करने को फर्मूला है एक और फर्मूला इससे सौट है देखिए S N इसको हो जाएगा N अपान टू A प्लस A N मतलब A N पद या S N कुछ भी यहाँ पर जाएगा अगर S N योग फर्मूला इससे सौट हो जाएगा और एक फर्मूला आपको पहले ही पता है A N परावर A प्लस N माइनस 1 इंटू D ति आपको पता ही है A आपका प्रथम पद होता है A N आपका पदों की संचा होती है D आपका सरवन्तर होता है यह अपका फर्मूला यह आपके फर्मूले हो गए आप इसमें क्या बोला है Samaantar Shrenugy को योग फ़ल निकालने का फार्मूला का यह है योग फ़ल आपका भल इसमें आपका 1 यह जाएगा आट men यह जाएगा आट यह जाएगा यह आपका प्यान हो गए मतलब दस पदों तक आपको ज्यांद करना थे पहले इसको देखें यह आपको दो गया इसमें आपको ग्रेफ क्या है 5 का ग्रेफ है 5 का मतलब सार मतलब 5 का इसमें है है पांस काश में हैं तो हम पहले योग ज्याद करना तो पहले दो ये साथ बारा पांट जोड़े तो सत्रा शत्रा पांट जोड़े तो बाईस दस पत्ताख हम पहले इसको आपको बता देते हैं कि मतलब आपको फर्मूला नहीं आदा है तो कैसे आगे जाद कर सकते हैं बाइस बाइस पाँच सताइस 27 पाँच 22 बाद तीस पाँच 27 मतलब पाँच पाँच का गया हमने पहले असारवान तर गयाद के लिए इन दोनों में अंतर कितना उसमें से आगया पांच-पांच एड़ करते जाते हैं 37 37 पांच बद 42 पांच एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस आपका यह दस पांच आपका यह 47 हो जाएगा यह आपके दस पांच मतला यह ज्याद करना तो इन सब को हम एड़ कर देंगे इस पांच फारमूला का यह जाएग करते हैं तो आपसे को नहीं दस पांच इससलिए हम फारमूला का यह प्रयोंग करते हैं तापको फार्मूला इसमें क्या हो जाएगा प्रथम पर प्रथम पर त rated वराबर आप प्क्या है दो सारवनतर आप क्या है सारवंतर d बराबर आपका क्या हो जाएगा a2 माइनस a1 होता है तो क्या हो जाएगा सारवंतर बानस 2 है तो आपका कित्ता है का सारवंतर 5 आजाएगा और sn आपको क्या दिया है मतलब n बाद आपको 10 दिया है n आपको 10 दिया है तब sn आपको योग फ़ल निकालना है न योग ज्याद करना तो इसका फर्मूला तो यह सै न अपांट 2 2A प्लस N मानस 1 इंटु D यह आपका फर्मूला हो जाएगा तो यह न की जगह पर यहां पर यह न की जगह पर हम यहां पर 10 रख देते हैं तो यहां की जगह पर हम 10 पूट करेंगे तो यह हो जाएगा 10 अपांट 2 2 इंटु A आपका प्रथम पच्चा है 2 प्लस N आपका क्या दिया है 10 पदो तक यहां आपका मान दस है मानस 1 D आपका कितना निकला है 5 शार बंतर D यह दो यह कंद पंचा 10 तो यह 5 आजाएगा नहां पर दूट नहीं 4 प्लस 10 में जाएगा 9 आजाएगा इंटु 5 तो यह S 10 बराबर हो जाएगा आपका 4 प्लस 9 बना 45 हो जाएगा यह आपका हो जाएगा 5 इंटु 45 और 4 उन्चास हो जाएगा S 10 बराबर उन्चास में 5 का मल्टिप्लाई करते हैं पर नमा 45 की 5 आजिल 4 5 24 24 24 यह आपका 245 दसमा पद आपका निकला है यह आपका एंसार होगा question number first हमने solve करके बता दिया अब हम question number second पर जाते हैं अब बच्चों हम question number second देखते है question number second आपका क्या है मारंस का 37 मानस का 33 मानस का 29 देख बारा पदोता हमें हमें बारा पदोता ग्यात करना है मतलब ग्यात करना है sn यह फर्मूला फिल लगाएंगे n upon 2 a 2 a plus n मानस 1 d यह सान आपका क्या हो जाएगा पदो का योग फाल हो जाएगा और n आपका क्या है पदो की संख्या है आपका और यह तो पता है आपका प्रथम पद है और d आपको सारवंतर दी आपका सारवंतर है अब यहाँ पर हम स्वाल्व करते हैं यह आपका a1 हो जाएगा a2 हो जाएगा a3 यह आपका n है तो यह आपका फार्मूला यहाँ पर लिख लेते हैं प्रथम पद आपका क्या है प्रथम पद a बराबर आपका क्या है मानस का 30 से बान है अब यह सारवंतर b इसकाल two क्या हो जाएगा a2 मानस 35 मानस का 37 हो जाएगा यह आपका मानस 33 मायस मानस क्या हो जाएगा यह होगा आपका 37, तो 37 में 33 जाएगा, यह आपका 5 आजाएगा, 5 नहीं आएगा, यह आपका 4 आएगा, आप इसमें हम n आपको क्या दिया है, 12, तो हम इसमें फार्मोरा लगा लेते हैं, s n बरावर n आपां 2, 2 a प्लस n मानस 1 इन्टू b हो जाएगा, s n की जगा पर किता दिया है, तो यहाँ पर 12 लिख लेते हैं, यहाँ की जगा पर हमें 12 लिखना है, 12 आपां 2, 2 इन्टू a, आपका प्रथम पाद क्या है, मानस का 37, प्लस n बारा मानस 1, इन्टू d कितना है आप आपका 4, तब इसको हमें 2 कंद 6 का 12, तो यहाँ आपका 6 आ गया, अब यह, जो सत्य चवदक 4 हांसील 1, 2 तैंट 6, 6, 7, मानस का 74, क्योंकि 2 का मल्टिप्लाई इसमें होगा, प्लस, 11 इन्टू 4, 12 में एक 11 आ, इन्टू 4 आजाएगा, यहाँ S, 12 वराबर क्या होचा है, 6 है, मानस का 74, प्लस, 11, 11 में 4 क्मर्टिप्लाई, इन्टू 4 होगा, इसमें 6 है, इन्टू, यह 0 आजाएगा, चार में 4 क्या 0, 7 में 4 आजाएगा, 3, मानस का 13 आजा, इन्टू 6, यह 12 आजाएगा, S, 12 वराबर आजाएगा, सुन नम्चुन, छत्री, 18, मानस का 180, मतलां, यह आपका बार्मा पाद आपका क्या निकला है, मानस का 180 आजाएगा, यह आपका, एंजार हो गया, अब बच्चो, कोश्चन नम्बर 3, कोश्चन नम्बर 3, क्या है आपका, 0.6, 1.7, 2.8, 10, 10, 100 पदों तक हमें इसका योगफ़ ग्याद करना है, इसमें हम प्रथम पद, प्रथम पद, आपका क्या है, 0.6 है, सारवंतर आपका क्या है, सारवंतर, दी बराबर आपका क्या हो जाएगा, यह आपका, A1, यह 2, और यह, A3, यह आपका, N हो जाएगा, यह, A2 मानस, से बना हो तो 1.7 माना 0.6 यह घटे के क्या आ जाएगा 1.1 क्योंकि साथ में 6 जाएगा एक आ जाएगा यह आपका एक हो जाएगा अब इसे में हम एन आपको क्या दिया है साथ तब इसमें हम फार्मूला लगा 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 एक एसे एन बराबर हो जाएगा एन अपांड टू टू ए प्लस एन मानस वान इंटू दी यह आपका फार्मूला होगा अब एस एन की जगा पर कितना दिया है हंड्रेड तो हंड्रेड अपांड टू टू इंटू प्रथाम पद आपको क्या है 0.6 प्लस एन आपको क्या दिया है 100-1, सारवंतर आपका क्या दिया है, 1.1, इंटू, 1.1 हो जाएगा आपका, S का 100 में पार्द क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, दू, 5, 10 ही आपका, यहाँ प्याज आपका, पचास, अब इसका multiply करना है, 6, 2, 12, यह होगा, एक point, 2 हो जाएगा, क्योंकि दसम्लाल एक संक्षम लगा है तो डारेक्ट हम 6 में मुल्टिप्लाइ कि जीरू उरू का नहीं छदू नहीं 12 तो 1.2 हो जाएगा प्लस यह आपका 99 जाएगा तो 99 हो जाएगा इंटू 1.1 अब 99 में हम पहले यह 1.1 है ना किसी में हम पहले 11 इसको हम पॉइंट अभी नहीं लगा ते 11 एक संक्षम लगा है ना एक संक्षम चोड़के यहां पर हम दसम्लाक बाद एक अंक है तो दसम्लाक बाद हमने एक अंक में पॉइंट लगा दिया है यहां पर हो जाएगा एस हंडेड इसकल टू पचास और 1.2 प्लस 108.9 एक सो आठ पॉइंट ना गया आप 108 में 1.2 जोड़ना है तो 1.2 जोड़ना है तो 1.2 जोड़ना है यहां पर यह आपका मल्टिप्लाई है एड होगा नाव दो एक जारे के एक हांसी लेक आठ एक नाव नाव एक दस सुन हांसी लेक यह आपका एक आज आएगा यह आप 110 त्याब को जागा 50 इन्टू 110 ठीक आप इसमें हम अब बच्चों यहां पर 50 इन्टू दस समलाब के आगे एक है ना दस समलाब के बार haz एक संग्चाहत है एक संग्चाहत है यहां पर यहां हम एक संग्चाहत यहां पर 0 आजाएगे a डसस्टायं यहां से कट जाएगा यहां है अपको क्या ओजाएगा 5 इंटू 1 1 0 1 हो जाएगा यह आपका S 100 पद में हो जाएगा यह आपका 5 से multiply हम कर लेते हैं 5 एक का 5 5 मैं 0 को multiply करेंगे तो 0 आगए 5 एक का 5 5 एक का 5 यह आपका 100 पदों का यो 5505 आएगा यह आपका answer हो जाएगा अब कोच्चन नमबर हमने 3rd solve कर दिया है अब हम 4 वजाएगे अब बच्चों कोच्चन नमबर 4 देखते हैं कोच्चन नमबर 4 क्या है आपका 1 बटी 15, 1 बटे वारा, 1 बटे 10 10, 10, 10, 11, 12 पदों 11 पदों थक हमें इसका योगफल याद करना है यहाँ पर हाल हम लिख लेते हैं इसका प्रथम पद आपका प्रथम पद अब बटे 15 सारवंतर दी बड़ावर हो जाएगा A2 मानस A1 यह आपका A1 A2 A3 यह N बट हो जाएगा तो यह आपका A2 मानस A बटे 12 मानस 1 बटे 15 12 और 15 का LCM ऐसे, ऐसा LCM लेना है जो कि दोनों समचा से कट जाए 12 से भी कट जाए 15 से भी कट जाए इसका हम 60, इसका LCM आजाएगा 12 बटे 5 का मल्टिप्लाई एक में करेंगे तो यह आएगा 5 मानस 15 का भाग 60 में 15 चो को 60 4 का मल्टिप्लाई 1 करेंगे तो यह आपका 4 जाएगा तो यह आपका 1 बटे 60 है आपका सरबंतर अब यहाँ पे N आपको क्या दिया है 12 अब हम वही फार्मूला फिर पूट कर देते हैं SN बरावर N आपांट 2 2A प्लस N मानस 1 इन्टू D यही फार्मूला हमें फिर पूट कर देना क्योंकि हमें प्रथम पद निकल मिल गया सरबंतर निकाल लिए हम आप यही फार्मूला प्लस N आपका 11 है मानस 1 D आपका क्या हो जाएगा 1 बटे 60 जिसमें 11 बटे 2 और 2 बटे 15 और प्लस 11 में 1 जाएगा तो 10 इन्टू 1 बटे 60 यह आपका 0-0 कट जाएगा तो आगे क्या बचे गए आपे 11 अपांटू 2 बटे 15 प्लस 1 बटे 6 बचेगा क्यूंकि 1 उपर बचरा नीचे 6 1 बटे 6 हो जाएगा 11 बटे 2 इन्टू 15 और 6 काल्सियम क्या हो जाएगा 30 क्यूंकि 15 दूनी 30 होता है 6 पंचा 30 होता ऐसा एलसियम लेना जो दोरो संच्छा से कट जाए यहाँ पर हम 30 एलसियम ले लेते हैं 15 दूनी 30 2 बच्चा 2 का मल्टिप्लाइ 2 में करेंगे ति आपका 4 आज आएगा 6 पंचा 3 5 आए 5 का मल्टिप्लाइ 1 में करेंगे ति आपका 5 आजाएगा 11 बच्चा 2 इंटू 5 आज नव बच्चा 9 बच्चा 30 हो जाएगा अब यह खटेगा 3 त्रिकाई ना 3 एक कमती यह दस आया यहाँ पर हो जाए 11 बच्चा 2 इंटू 3 बच्चा 10 आया ठीक 11 तो एक जा रहा थे हैं इसका मल्टिप्लाइ सीदे सीदे हो जाएगा जा रहा थे हैं 33 दस दूना 20 यह आपका एंसर आगया एंपदुता का आपका योगफाल 33 बच्चा 20 आगया यह आपका कोश्चान नमबर 4 अब कोश्चान नमबर 4 कंप्लीट हो गया अब कोश्चान नमबर 1 में जो 4 कोश्चान थे हमने 4 कोश्चान करा दिये हैं अब हम कोश्चान नमबर 2 में चलते हैं अब बच्चो कोश्चान नमबर 2 कोश्चान नमबर 2 क्या बोला नीचे दिये गए योगफलों को ग्याद कीजिए, मतलब जो दिया हुआ उसका हमें योगफल ग्याद करना है, question number first क्या है, 7 प्लस 10 साई, 1 बटे 2, प्लस 14 प्लस 14 प्लस 18, 4 दिया है, मतलब लिए लापका अंतिम पार 18, 4 दिया है, इसमें हम, यह आपका A1, A2, A3, आईए, A, N बापद, मतलब अंतिम पार, N बापद हो जाएगा, यह आपका प्रत्थम पार, A बराबर, 7 हो जाएगा, और का सारवांतर क्या होगा, सारवांतर D पराबर हो जाएगा, 10 दूना 20, D से 21, 21 वटे 2, माइनस 7, तब इसके नीचे कुछ नहीं है न, यहाँ पे हम, एक मान लेते हैं, 30 कल्सियम, 2 और 1 कल्सियम, 1 आएगा, तो एक कभाग 2 में देंगे, तो एक बचेगा, एक का मल्टीप्लाइ एक किस में करेंगे, तो यह आपका 21 आएगा, मानस, एक कभाग 2 में देगा, 2 आएगा, 2 को multiply 7 में करेंगे तिया आपका 14 आजाएगा 21 में 14 आजाएगा 7 बटे 2 आएगा अब इसमें हम AN आपको क्या दिया है? 84 AN का formula आपको पता है क्या है? A plus N minus 1 into D is equal to 84 A आपको क्या है? 7 plus N minus 1 into D D आपको क्या निकला है? 7 बटे 2 यह आपका 84 हो जाएगा अब यह N minus 1 7 बटे 2 is equal to 84 यह plus में तो धर जाके मानस में हो जाएगा तो N minus 1 into 7 बटे 2 यह 84 में 7 जाएगा तो किता हैगा? 77 आएगा अब N minus 1 is equal to 77 यह आपको क्या हो जाएगा? इधर into में है इधर जाके बटे हो जाएगा यह 7 बटे 2 हो जाएगा यह 7 से कट जाएगा 7 एककम 7 एक 11 आएगा तेन मानस 1 आपान जादूनी 22 तेन बराबर क्या हो जाएगा? 22 यह plus में तो धर जाके यह minus में तो धर जाके प्लस में हो जाएगा एक तेन बराबर आपका 23 अब यहाँ हमें 23 निकल आया अब हम SN मतलब योगफल निकाल लेते हैं SN आपका फर्मूला क्या होता? योगफल का फर्मूला क्या होता है? N आपान 2 2A प्लस N मानस 1 इन्टू D यह आपका फर्मूला योग निकालने का है तब यहन की जगा पर कित्ता हो जाएगा 23 यहन निकाल लिया 23 तब यहन की जगा पर हम 23 पूट कर देंगे 2 इंटू प्रथम पाद आपका 7 है प्लस 23 मानस 1 इंटू 7 बटे 2 7 बटे 2 क्योंकि शारवंतार आपका 7 बटे 2 है 13 इंटू 23 अपान 2 7 बटे 2 7 का मैंटिप्लाइ 2 है क्या आपका 7 बटे 2 चौदा प्लस 23 में एक जाएगा 22 इंटू 7 अपान 2 2 से यह कटेगा 11 बार 2 एक कम 2 2 एक कम अब इसको हम थोड़ा यहाँ पर कर देते हैं यह आपका क्या हो जाएगा S 23 इसकाल टू 23 अपान 2 आपका क्या हो जाएगा 14 प्लस 11 सत्य क्या आपका 77 हो जाएगा 23 अपान 2 इंटू 7 चार ग्यारा के एक हाँ से लिए 7 एक आठ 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 ना हो जाएगा तो यह आपका इसमें हम पहले 23 बटे 2 91 में पहले हम 23 23 का मल्टिप्लाई 91 में कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा 91 3 3 एक कम 3 29 27 की 7 2 एक कम 2 नदूनी 18 3 और 7 2 ना 8 दो 10 हाँ से ले 2 यह आपका कितना है गा 20 2093 बचा आया आएए दो का इसमें हम भाग दे देते हैं दो का हम भाग देंगे आपका ये भी एंसर सही है पर क्याना में हम अगर भिन में निकालना चाहे जिसे के पूरान तुमें निकाले थे दो का भाग देके निकाल सकते हैं तिसमें हम आपको निकाल के बता देते हैं फड़ा यहां पर हम मिटा लेते हैं जगह नहीं है आपको भाग देखें यहां पर हम मता देते हैं 93 में 2 एक कम 2 कट जाएगा यह 0 यहां पर आजाएगा यह 9 उतरा 2 चव को 8 यह आपका 1 आए 9 में 8 जाएगा 1 आए यह 3 बचा तो 2 चक का 12 यह आपका एक आया यह क्या हो जाएगा आपका भीन में अगल लिखना है पूरा आएगा में 1 0 4 6 सही 1 बचे 2 क्योंकि 6 पाल पहले उपर लिखा जाता है फिर भाग बाल नीचे लिखे जाता है यह आपका पूरा आएगा यह आपका योग फालिया यह आपको एंसर आ गया यह को कुश्चन नमबर फास्ट सॉल्व हो गया अब हम कुश्चन नमबर सेकंड सॉल्व करेंगे अब बच्चों कुश्चन नमबर सेकंड क्या है 34 प्लास 32 प्लास 30 प्लास 10 देश 10 मतलब इनका हम पहले एंबा पद निकालेंगे फिर इसके बाद हम इसका योग फाल निकालेंगे इसमें प्रथम पद क्या हो जाएगा आपका प्रथम पद ए बराबर हो गयागा 34 सारवंतर सारवंतर दी बराबर आपका क्या हो जाएगा 32 मानस 34 हो जाएगा, 32 मानस 34, a2 मानस a1 होता है, आपको क्या निकलेगा, मानस का 2, अब इसमें n आपको क्या दिया है, a n आपको दिया है, 10 दिया, अब हम a n ब्रवद 10 दिया, a n बाला हम पर होला लगा लगते है, a प्लस n मानस 1 इंटू d, इसकल टू 10, तो यह आपका a प्रथम पर 34 दिया है, n ज्यात करना है हमें, d आपका क्या दिया है, मानस का 2, इसकल टू 10, तो यह आपका हो जाएगा, यह इसका multiply कर लेते हैं, तो 2, मानस का 2, n, मानस मानस प्लस 2 हो जाएगा, 10, यह प्लस का 34 है, तिधर जाके, मानस का 34 हो जाएगा, यह आपका हो जाएगा, मानस का 2N प्लस 2 स्कल्ट 2 यह आपका हो जाएगा 24 मानस का 24 हो जाएगा क्योंकि 34 में 10 जाएगा तो मानस का 24 आ जाएगा मानस 2N बराबर मानस का 24 यह प्लस में है इधर मानस का 2 आ जाएगा क्योंकि प्लस का दोएट उधर जाके मानस हो जाएगा तो मानस का 2N बराबर क्या हो जाएगा मानस का 26 दिये मानस से मानस कट जाएगा मानस से मानस कट जाएगा तो N बराबर आजाएगा 26 अपन 2 तो दो एकां दो ताइं 6 तो यह नापका क्या निकलाया तेरा अब हम योगफल, स-N बराबर, योगफल मतल्द सूतर लगा लेते हैं स-N बराबर हो जाएगा ए N अपांड two A प्लस A ए एक फार्मूला हम आपको ये भी बताये थे योगफल याद करने का तो हम ये फार्मूला से देख लेते हैं स-N 13 एन आपका क्या है 13 बटे 2 ए आपका क्या है प्रथम पर 34 प्लस एन आपका क्या दिया है 10 यह आपका एस 13 बराबर हो जाएगा 13 बटे 2 इंटू 34 10 कित्ता होता है 44 दो से यह कट जाएगा 2 दूनी 2 दूनी 4 यह जाएगा 13 इंटू 22 अब तेरा कहां मिल्टीप्लाई करें तेरा दूनी 26 हासील दो तेरा दूनी 26 26 दो 28 एस 13 आपका हो जाएगा 286 मतलब इसका योगफ़ 286 आएगा यह आपका एंसार हो गया question number second हम आपको solve करा दिया अब हम question number third विजाते हैं question number third को देखते हैं अब बच्चो question number third question number third आपका क्या है minus 5 plus minus 8 plus question में minus 14 plus that test plus question में minus 230 दिया है इसमें पहले हम n निकालेंगे पदों की संक्चा निकालेंगे फिर हम इसका योगफ़ निकालेंगे ति आपका प्रथम पद प्रथम पद a बराबर आपका क्या हो जाएगा minus का 5 हो जाएगा आपका सारवंतर सारवंतर d बराबर क्या हो जाएगा a2 minus a1 और a1 क्या है मानस का 5 तिया आपका क्या हो जाएगा मानस का 8 मानस मानस प्लस 5 हो जाएगा तिया आपका सारवनतर क्या निकल गए मानस का 3 निकल आया अब n आपको क्या दिया है अन आपको क्या दिया है लास्ट पाज मानस का 230 दिया है तिया अन का हम पहले फाज मुला लगा देते हैं, a plus n minus 1 into d, iscal to minus 230 आपको दिया हुआ है, a आपको क्या हो जाएगा, प्रथाम पर, minus 5 दिया है, plus n आपको ज्याद करना है, d कित्ता दिया है, minus 3, minus 230 आपको दिया ही हुआ है, अब यह minus का 5 है, तुदर लखे, plus का 5 हो जाएगा, and minus 1, यह minus का 3, iscal to minus 230, यह plus 5 हो जाएगा, अब minus 3 का हम multiply में कर लेते हैं, minus 3 and minus minus plus, यह 3, एक का multiply होगा, तो यह 3 आ जाएगा, यह सcal to हो जाएगा, minus का 220, क्योंकि 230 में 5 जाएगा, 220 बचेगा, अब इसमें हम, minus का 3, n बराबर हो जाएगा, यह plus का 3 ही तरह है, उधर जाएगा, तो minus का हो जाएगा, तो minus का 3, n बराबर हो जाएगा, minus का 228, 3 जूट जाएगा, तो minus का 228 आ जाएगा, minus का minus कट जाएगा, n बराबर आपका क्या हो जाएगा, 228 बटे 3, अब 3 का भाग दे जिते हैं, 3 सते 11, अब बचा 1, 3 चंग 18, तो n बराबर किता आगा, 76, आपका n बराबर 76 आगया, अब sn का हम फर्मूला लगा के योगफल याद कर लेते हैं, हम sn बराबर n अपांट 2, a प्लस an, ये फर्मूला आपको हम योगफल निकालने का ये भी बताये थे, हम इस फर्मूले से निकाल लेते हैं, के याद, sn की जागव पराब 76 रखेंगे, 76 बटे 2, ये आपका प्रथम पाद क्या है, मानस का 5, और an आपको क्या निकाला है, मानस का 230 दिया हुआ है, तो, s 76 इसकाल टू, ये दो से कट जाएगा, 2, 6, 2, 8, 16, तो ये आपका आजाएगा, 38 आजाएगा, मानस का 5, मानस, क्योंकि ये प्लस में है, ये कोश्टाग में है, तो मानस का ये प्लस है, तो मानस हमें हो जाएगा, 23, that's 76, इसकल टू, 38 इन्टू, ये आपको क्या हो जाएगा, मानस का 235 हो जाएगा, अब 235 में हम 38 का मल्टिप्लाई कर लेते हैं, तो 235 इन्टू, 38, आट पाइच, चाले से सुन, हांसिल चाल, आट तिक, चौविस, चौविस, आर अटाइस के आठ, हांसिल दो, 821, 16, 16, 22, 18, तिन बचे पंदर पांच, हांसिल एक, तिन तरिकाई नाव, एक दास, हांसिल एक, तिन दूशाय, एक 7, आट पांच एक 3, हांसिल एक, आठ एक 9, साथ एक 8, ये आपका कितना आगया, कोश्चन नमबर थर्ड आपका solve हो गया, अब हम कोश्चन नमबर सेकेंड में तीन कोश्चन है थे हमने तीनों कोश्चन करा दिया, अब हम कोश्चन नमबर थर्ड पर चलते हैं मतलब लाश्ट वाला अंतीम पद आपको पचास दिया है, इसमें N मतलब पदो की संग्चा और यसन मतलब पदो का योगफल याद करना है, हमें यहां पर हम लिख लेते हैं, कि हमें दिया क्या क्या है, दिया है, प्रथम पद, प्रथम पद A, बराबर आपका पांच दिया सारवंतर सारवंतर D आपका क्या दिया है 3 और An आपका क्या दिया है 50 अग्याद क्या करना हमें N हमें निकालना है Sn भी हमें निकालना है यहाँ पे हम An आपका फर्मुला क्या होता है A प्लस N मानस 1 इंटू D इसकल्टू 50 आपका दिया है फर्म पद आपका 5 दिया है N आपको निकालना ही है B आपका दिया है 3 आप 20 यह हो जाएगा तो यह तीन का निका इbstव हमें 3 n मानस 3 इसकल्टू यह 50 यह प्लस में तो अधर जाके मानस धी हो जाएगा 3 n मानस 3 इसकल्टू 45 50 में 5 जाएगा 45 पाजाएगा 3 n इसकल टू 45 यह मायरास है तुदर जाके प्लास हो जाएगा 3 तब क्या हो जाएगा 3 n इसकल टू 48 45 प्रतीन 48 हो जाएगा n बराबर क्या निकला है 48 बर्टे 3 3 एक कम 3 चंग 18 यह बराबर 16 अब हमें कितना मिल गया 16 मिल गया अब हमें sn का हम फर्मुले का आपको बताया थे n आपांट 2 a प्लास a n वापद मतला अंतीमपद अंतीमपद को हम a n से भी डीनोट करते है और से भी लिख कर सकते हैं n की दगा पर 16 इसका टू 16 अपांट 2 a आपका कितना है 5 प्रतांपद इस न हमकों कितना दिया 50 इस अपका एसन शोलमा पाद तु दू 8 अठ का आठ आजाएंका इन्टू 50 प्लस 5 प्लस 5 पश्टपन आजाएगा अपका इसका आठ का मुल्टिप्लाइय पश्ट पन में कर देद आठ पांच चालिस के सूल हाँ सिल 4 अठ पांच चालिस चालिस S16 आपको कितना निकाला है? 440. यहीं आपका एंसर हो जाएगा. आपको कोश्चन नमबर 1 शाल्व हो गया. अब हम कोश्चन नमबर 2 पर चलते हैं. अब बच्चो कोश्चन नमबर 3. कोश्चन नमबर 2. कोश्चन नमबर 2 क्या है? A बराबर आपको दिया, प्रथाम पद आपको साथ दिया है A13. मतलब जब को हम पहले, इससे A13 को मतलब को हम पहले सॉल्व करके बता चुके हैं. आपको दिया 35. अड़ी सारवंता निकाला हो एस तेरा ज्यात का नम. मतलब एस तेरा का योगफल ज्यात का नम. अब यहाँ पे हम लिख लेते हैं. आपका प्रथम पद क्या दिया है? प्रथम पद A पराबर 7. A 13 आपको क्या दिया है? 35. यह 13 फर्मूला हमने क्या बता था? A प्लस. 13 है यह कम कर लेते हैं. तो 12D इसकल टू 35 हो जाएगा. यह आपको क्या दिया है? 7. 7 प्लस. 12D is equal to 35. तो 12D बराबर हो जाएगा 35. यह 7 इधर प्लस में तुदर जाके मानास में हो जाएगा. तो 12D बराबर आपको कितना हो जाएगा? 35. 35 में 7 जाएगा. कितना आएगा? 28 आजाएगा. और D बराबर कितना हो जाएगा? 28 अपान 12. तब इसको हम काट लेते हैं. 4 त्याएग 12, 4 सुते 28. तो D बराबर आपका कितना हो जाएगा? 7 बटे 3. हमें D बोला था सारबंतर आपका 7 बटे 3 निकला है. अब S 13. हम फर्मूला लगा लेते हैं. S N बराबर N अपान 2. A प्लस N हो जाएगा आपका फर्मूला. एक ये भी फर्मूला आपको योगफल ग्याद करने का रहते हैं. तो S N, S N आपको 13 दिया. S 13 बराबर N की जगा भी 13 रखेंगे. बटे 2. A आपका कितना हो जाएगा? 7 प्लस N. A N आपका कितना? 13. A 13. ये 13 तो A N इसको माने कित ये आपका 35 रखना है. A N की जगा पर हम यहा 13 बटे 2. 7 प्लस. A 13 आपको क्या दिया है? 35. क्योंकि N की जगा पर 13 यहां पर भी रखा है. क्योंकि इसको A N लिखते हैं. तो N की जगा पर 13 यहां पर भी रखा है. 13 का N का मतलग 13 का मना को 35 दिया. इसलिए हम यहां पर 35 रख रहे हैं. यहां की जगा पर? तो 13 आपको कितना हो जाए? 35 प्लस. 7 तो आपको यह हो जाएगा 42. तो दो से कटेगा 2, 2 दूनी 4, 2 एकम 2. 13 इंटू 21. का मल्टिप्लाइ कितना हो जाएगा? 13 एकम 3, 3 हांसिल 1, 13 दूनी 26, 26 एक सकता है. 27. यहां आपका answer. S3 आपका निकल किया? 273. D आपका निकल किया? 7 बटे 3. यहां आपका answer निकल आया. अब question number 3 हमने solve करा दिया. Question number 2 हमने solve करा दिया. अब question number 3 देखते हैं. question number 3. Question number 3 क्या है? A12 है. मतलब दिया है 37 और दिसारवंतर दिया आपको दिया है 3 दिया है. A और A12 को ज्याद करना है. मतलब पथम ज्याद करना है. मतलब 12 दिया है. SN12 आपको ज्याद करना है. यह उपर. कि हम solve करते हैं. आपको A12 बराबर 37 दिया. इसका फार्मूला हमने क्या बता था? आपको A plus 12 है एक कम कर देना. एक जारा D. इसकाल टू 37. A आपको निकालना है. 11 into D आपको कितना दिया है? 3. यह आपका 37 हो जाएगा. यह आपका 37. यह बराबर क्या हो जाएगा? 37 मानस 33. क्योंकि A plus में है तो धर जाके मानस में हो जाएगा. यह बराबर कितना आपको? 4 निकल गया. अब हम SN मतलब SN का फार्मूला लिख लिएते हैं. आइना पांट 2 A plus AN. तो S 12 is equal to N की जगार पर 12 रखेंगे. बटे 2 A आपको क्या निकल किया है? 4 plus AN. AN मतलब यह 12 है न तो इसका क्या हो जाएगा? 37. क्योंकि A 12 दिया है आपका 37. तो यह 12 जोद N दिया है. तो यह N कम भी मानस मतलब 37. तो हम AN बराबर भी 37 रखेंगे. 2 एक कम दुछक का 12. 6 और 37 प्लस 4. यह आपका 41 आजाएगा. तो 6 इन्टू 41. एस 12 बराबर हो जाएगा? 6 कम 6, 6 को 24. 246 आपका यह answer आगया. अब बच्चो एक formula आपको यह योगफल निकालने के लिए यह वाला. एक हमें एक और formula जो क्या नाम है? यह वाला formula था. इससे भी हम आपको निकालके बता देते हैं. जुकि हमें 3 question, 2 question किये तो यह इसी formula से किये हैं. आपको हम उस formula से भी करके बता देते हैं. से एक बराबर हो जाएगा, n upon 2, 2a plus n minus 1 into d. से एक हम 12. n की जगाए पर कितना रखना हैं? 12. 12 upon 2, 2 into, a आपका क्या निकाल किया है? 4. n की जगाए पर 12 रखना है, into d आपका कितना दिया है? 3. 12, 12. यह आपका 6 आ गया. 4 दूना, 8. यहाँ पर प्लस है. 4 दूना, 8, प्लस. 12 में एक जाएगा, 11 into 3. 6, 8, प्लस, जरतें, 33. 6 into, 8, प्लस 33, क्या हो जाएगा? 41 हो जाएगा. यह क्या हो जाएगा? 6, कम 6, 64 को 24. 12, 24. आप चाहे इस फार्मूले से इसका अंसर निकाल ले? या इस फार्मूले से? आप इस फार्मूले से लगाएगे, थोड़ा बढ़ा जाएगा. इस फार्मूले से लगाएगे, थोड़ा आपको इजी पढ़ेगा. आपका दोनों से इंसाल आ जाएगा. कोश्चन नमबर 3 का, कोश्चन नमबर 3 तक हमने कराया है. अब बच्चे भी कोश्चन हम नेस्ट क्लास में कराएगे. अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आयो, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें.